यूपी के CM yogi adityanath इन दिनों उत्तराखंड के दौरे पर हैं। इस दौरान वो अपने पैतृक आवास यमकेश्वर के पंचूर में पहुंचे, जहां मुख्यमंत्री yogi adityanath ने अपनी मां के पांव छूकर आशीर्वाद लिया। बेटे को काफी दिन के बाद देखकर CM yogi की मां सावित्री काफी खुश नजर आई। उन्होंने अपने बेटे yogi adityanath के सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया। CM yogi adityanath ने अपनी मां से बातचीत भी की। इस दौरान दोनों के चेहरे खुशी से खिले नजर आए। मुख्यमंत्री yogi adityanath भी अपने मां से काफी दिन बाद मिले, इसलिए जब वो अपनी मां से मिले तो उनकी भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। CM yogi ने अपनी मां से खूब बातें की और बीते पलों को याद किया। इससे पहले मुख्यमंत्री yogi adityanath ने पौड़ी गढ़वाल के यमकेश्वर में गुरु गोरखनाथ महाविद्यालय परिसर में अपने गुरु महंत अवैद्यनाथ की प्रतिमा का अनावरण किया। इस कार्यक्रम के संबोधन के दौरान CM yogi ने अपने माता-पिता और गुरु अवैद्यनाथ को याद कर भावुक हो गए थे। उनकी आंखों में आंसू छलक आए थे। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा कि आज अपने गुरु पूज्य महंत अवैद्यनाथ की मूर्ति के अनावरण का कार्यक्रम संपन्न हुआ है। मेरे लिए ये गौरव की बात है कि उनकी जन्मभूमि पर मैं उनको सम्मान दे पा रहा हूं। मुख्यमंत्री yogi adityanath पाँच साल बाद अपने पैतृक गांव पहुंचे हैं। वहीं संन्यास लेने के 28 साल बाद अपने घर में रात बिताएंगे। बता दें कि कोरोना काल में CM yogi के पिता का निधन हो गया था, लेकिन वो अपने पिता के अंतिम संस्कार कार्यक्रम में नहीं जा पाए थे। CM yogi adityanath 3 से 5 मई तक उत्तराखंड के दौरे पर हैं। CM yogi 4 मई को पंचूर के पैतृक घर पर अपने छोटे भाई महेंद्र सिंह बिष्ट के बेटे के मुंडन कार्यक्रम में शामिल होंगे। यूपी और उत्तराखंड पुलिस ने पूरे घर पर किसी भी बाहरी व्यक्ति के प्रवेश पर रोक लगा दी है और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। 5 मई को yogi adityanath हेलीकॉप्टर से हरिद्वार पहुंचेंगे। हरिद्वार में उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग और उत्तराखंड पर्यटन के होटल अलकनंदा का उद्घाटन करेंगे। इसके साथ ही साधु संतों द्वारा सम्मान समारोह का कार्यक्रम भी है, जिसमें वो शामिल होंगे। जिसके बाद 5 मई को yogi adityanath वापस लखनऊ के लिए रवाना होंगे। Desk report, DK news.